Hello friends, welcome to our YouTube channel. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि सिले हुए सूट से नाप लेकर आपको सूट की कटिंग किस प्रकार से करनी है। तो दोस्तों, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर आप घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप बहुत ही बारीकी से घर बैठ के स्टिचिंग सीख सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की जानकारी ले सकते हो, जो कि हमारा बेसिक कोर्स है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको सिले हुए सूट से कटिंग करनी है तो किस प्रकार से आपको नाप लेना है। आप देख सकते हो मेरे पास ये एक सूट है, इस सूट को आपने बिल्कुल अच्छी तरह से इस प्रकार से बिछा लेना है, ये देख सकते हो। अब इसी सूट का नाप लेकर मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से कटिंग करनी है। तो जब भी आपने नाप लेना है, सबसे पहले दोस्तों इस प्रकार से देखिए आपको लंबाई का नाप लेना है। इस जगह पर इंची टेप को रखना है, जो इसकी तीरे की सिलाई है, यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल जो लंबाई इसकी वो है इकतालीस इंच, ठीक है। इकतालीस इंच हो गई लंबाई। लंबाई के बाद दोस्तों अब बात करते हैं इसके सीने की। देखिए इस जगह से आप ये सूट को जब बिछाते हो तो यहाँ से इस प्रकार से इंच टेप को रखना है आपको, ये देखिए इस कोने पे और इस कोने तक टोटल नापना कितना आ रहा है, ये आ रहा है टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक अट्ठारह इंच, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे कमर की। कमर की जो शेप होती है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ से जो आ रही है शेप इस जगह पर आ रही है, तो इस जगह चौक से एक निशान लगा ले हल्का सा, ताकि पता लग जाए कि आपको कमर की शेप कितनी दूरी पर देनी है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो इसकी शेप आ रही है वो आ रही है साढ़े चौदह इंच पर। तो कमर आपको इस प्रकार से नापनी है, ये देखें कमर इसकी जो तैयार है दोस्तों वो है सोलह इंच। इसके बाद आपको नाप लेना है इसका हिप साइज़ का। ये देखिए जहाँ पर ये कट होता है इस जगह से इसका हिप नापा जाता है। यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका जो हिप है वो है बीस इंच। और इसके बाद आएंगे घेरे पर। घेर यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका जो घेर है दोस्तों वो है बाईस इंच। तो ये नाप होने के बाद अब बात करेंगे इसके तीरे की। तो दोस्तों इसी प्रकार से सूट को आपने रखना है, बिल्कुल जैसे मैंने रखा हुआ है। तीरे का नाप आपको इस प्रकार से लेना है। देखिए इस सिलाई से लेकर और इस सिलाई तक ये जो बाजू जुड़ रही है इस प्रकार से आप तीरा नापे कितना आ रहा है, तीरा आ रहा है इसका बारह इंच। और इसके बाद दोस्तों बात करेंगे आर्म होल की। आर्म होल का नाप आपको कैसे लेना है, सूट को ऐसे कैसे रखना है और यहाँ पर इस प्रकार से चौक से निशान लगा लेना है। ये देखें ये जो उसका सिलाई वाली जगह है यहाँ पर चौक से निशान लगाएं। और अब इसका आर्म होल नापे कितना आ रहा है, ये देखिए बिल्कुल सीधा रखना है इसको। और आर्म होल इसका जो तैयार आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है साढ़े छः इंच। अब बात करेंगे इसकी बाजू की। बाजू आपको ऐसे कैसे रख लेनी है, ये देखिए बिल्कुल सीधी बाजू रखी है मैंने। बाजू की लंबाई का नाप लेते हैं कितनी है बाजू। बाजू इसकी जो तैयार है दोस्तों वो है सत्रह इंच। आगे से जो बाजू की गोलाई है आप देख सकते हो कितनी आ रही है, ये आ रही है साढ़े पाँच, यानी कि ग्यारह इंच इसकी बाजू की गोलाई है। मेन बात है दोस्तों उसका गला, गले का नाप आपको इस प्रकार से लेना है। सूट को मैंने उल्टा कर लिया है, ये इसका पीछे का गला ही देखें, पीछे का गला आपको इस प्रकार से नापना है बिल्कुल सीधा। ये जो पीछे का गला दोस्तों इसका यहाँ पर आ रहा है, ये आ रहा है साढ़े छः इंच। और आगे का जो गला है, आगे का गला आप देख सकते हो एक नीचे इसमें लेस लग रही है, ऊपर वाली जगह से आपको गले का नाप लेना है। और इसका जो गला आ रहा है आगे से वो आ रहा है साढ़े छः इंच। आगे का और पीछे का जो गला साढ़े छः इंच साढ़े छः इंच है। इस प्रकार से नाप तो दोस्तों मैंने ले लिया है। अब इसी नाप के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा कटिंग कैसे करनी है।
तो फ्रेंड्स, मेज़रमेंट तो मैंने ले लिया है सिले हुए सूट का। अब इसी नाप से मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको कटिंग करनी है। आप देख सकते हो मेरे पास ये जो कपड़ा है, टोटल ये मेरे पास ढाई मीटर कपड़ा है। और जब आपने कभी भी कटिंग करनी है, वैसे दो तरीके हैं सूट कटिंग करने के, आप फ्रंट और बैक एक साथ काट सकते हो, लेकिन जो सबसे आसान तरीका वही है कि आप फ्रंट अलग काटें और बैक अलग काटें। इसके लिए आपको क्या करना है, ये देखिए, हालांकि ये सूट बिल्कुल प्लेन है, कपड़ा बिल्कुल प्लेन है, और प्लेन कपड़ा दोस्तों मैंने इसलिए लिया है ताकि इसमें जो निशान है आपको आसानी से दिख सकें। आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपने कपड़े को इस प्रकार से बिछाना है। अगर आपका कपड़ा कुछ ऐसा हो जिसमें आपको पता रहे कि उल्टा कौन सा सीधा कौन सा है, तो आपने हमेशा जो निशान लगाने हैं वो उल्टी तरफ ही लगाने हैं। सीधा जो पार्ट होगा वो आपको अंदर की तरफ रखना है। जैसे कि आप देख सकते हो ये जो कपड़ा है इसमें ये शाइनिंग है, शाइनिंग वाला हिस्सा सीधा है और ये थोड़ा रफ है, तो रफ कपड़े की तरफ आपको निशान लगाने हैं। पहले इसका मैं फ्रंट वाला पार्ट कट करूँगा और किस प्रकार से कट करना है आपको ये देखिए, इस प्रकार से कपड़े को देख लें और इस प्रकार से कपड़े को आपने रखना है। जैसे इसको मैंने रखा हुआ है। पहले फ्रंट पार्ट कटिंग करने के लिए आपको इस कपड़े को फोल्ड करना है और कितना फोल्ड करना है दोस्तों ये डिपेंड करता है सूट के घेरे पर। सूट का जो घेर है दोस्तों तैयार वो है 22 इंच, तो 22 का आधा कितना होता है 11। ये देखें ये 11 इंच इसका हो गया घेर। और जब हम साइड से चाक फोल्ड करते हैं तो उसमें हम कम से कम डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हैं। ये देखिए, तो डेढ़ इंच आपको इस प्रकार से चाक फोल्ड करने के लिए मार्जिन रखना है। तो ये जो मैंने निशान लगाया है, अब इस निशान को इस प्रकार से रखना है आपको। ये देखें, इसको मैंने इस प्रकार से रख लिया है और सीधा रखते हुए ये देखें, इसको बिल्कुल आपको इस प्रकार से बिछाते हुए नाखून से प्रेस कर लेना है। ये देखें, अब दोस्तों इस प्रकार से कपड़े को मैंने बिछा लिया है, प्रेस कर लिया नाखून से। अब सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको एक नीचे निशान लगाना है। ये देखें, ये जो आपको दिख रहा होगा इसके जो धागे वागे निकले पड़े हैं, बिल्कुल स्ट्रेट यहाँ पर एक निशान लगाना है। ये जो धागे वागे सब कट जाएंगे और बिल्कुल सूट भी यहाँ से बराबर हो जाएगा। और इसके बाद नीचे से फोल्ड करने के लिए अगर आप बना रहे हो कोई ऐसा सूट जिसमें नीचे आपको तुरपाई करनी है तो आप ढाई इंच का मार्जिन रखें। अगर तुरपाई नहीं करनी, सिलाई करनी है तो आप उसमें लगभग एक या फिर सवा इंच का मार्जिन रख सकते हो। लेकिन मैंने इसमें नीचे तुरपाई करनी है इसलिए यहाँ से मार्जिन लूँगा मैं ढाई इंच। ये देखें, तो ये तो है इसका नीचे वाला पार्ट जो मैंने कि ढाई इंच यहाँ पर जो है एक्स्ट्रा कपड़ा रखा नीचे से फोल्ड करने के लिए। अब ये निशान है दोस्तों, इस निशान से हम लेंगे लंबाई का नाप। लंबाई इसकी है इकतालीस, ये देखें, तो इकतालीस की जगह हम निशान लगाएंगे साढ़े इकतालीस पर, क्योंकि आधा इंच इसमें ऊपर चला जाएगा मार्जिन में जब हम इसके तीरे वाली सिलाई को जोड़ेंगे। अब ये जो निशान है इसको बिल्कुल सीधा खींचे इस प्रकार से। अब इसके बाद दोस्तों एक निशान आपको लगाना है, ये जो लंबाई वाली जगह है यहाँ से एक निशान लगाना है आपको साढ़े छः इंच पे, जो कि इसका आर्म होल है, ठीक है, क्योंकि आर्म होल इसका साढ़े छः था तो साढ़े छः इंच पे निशान लगा लें। इसके बाद एक निशान आपको लगाना है इसकी कमर की शेप के लिए, तो उसकी कमर की शेप थी दोस्तों वो थी पंद्रह इंच पे, ये पंद्रह इंच पे निशान लगा लें।
और फ्रेंड्स, एक निशान हमें लगाना है लंबाई वाली जगह से नीचे तक, जो होता है हिप साइज़ के लिए। हिप साइज़ के लिए जनरल 21 या फिर साढ़े इक्कीस पे हम निशान लगाते हैं, जो हम इसमें कट रखते हैं साइड में। ये देखें, ये होगा इसका हिप साइज़। अब दोस्तों मैंने कुल मिला के एक, दो, तीन, चार निशान लगाए हैं। अब इस जगह से सबसे पहले नाप लगाएंगे हम तीरे का। तीरा था इसका छः इंच, यानी कि बारह इंच तीरा था, तो बारह का आधा कितना होता है, ये छः इंच पर निशान लगा दिया। और इस निशान को बिल्कुल सीधा आपने इस प्रकार से लेकर आना है नीचे। आर्म होल का निशान हमने पहले लगा ही लिया है। अब दोस्तों ये निशान लगाने के बाद अब हम इसमें फिटिंग के निशान लगाएंगे। मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ फ्रेंड्स, जब हम किसी सिले हुए सूट से नाप लेके कटिंग करते हैं तो उसमें बिल्कुल भी एक्स्ट्रा लूजिंग आपको नहीं देनी, जितना भी उसका नाप है उसी अकॉर्डिंग आपको बनाना है। जैसे कि सीने का नाप था अट्ठारह और अट्ठारह का आधा कितना होता है नौ, नौ इंच पर निशान लगा दें। अब बात करते हैं कमर की, कमर थी सोलह, तो सोलह का आधा कितना होता है आठ, आठ इंच पर निशान लगा दें। इसका जो हिप साइज़ था दोस्तों वो था बीस इंच, तो बीस का आधा कितना होता है दस, दस इंच पर निशान लगा दें। और इसका जो घेर था, घेर था इसका बाईस, तो बाईस का आधा कितना होता है ग्यारह, ग्यारह इंच पर निशान लगा दें। अब ये जो निशान लगाएं, इन निशानों को आपस में मिला लें स्केल से, ये देखें इस प्रकार से। सिले हुए सूट से नाप लेकर कटिंग करना बहुत ही आसान है, क्योंकि इसमें आपको कुछ भी एक्स्ट्रा माइंड की यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि नाप हमारे पास ऑलरेडी बिल्कुल तैयार होता है। बस जहाँ पर आपको थोड़ा सा यूज़ करना है अपने आप माइंड को, जहाँ पर थोड़ी सी गणित लगानी है वो आपको इस जगह पर लगानी है। यहाँ पर आपको क्या करना है, एक हल्का सा निशान लग खींचें और यहाँ से जो दूरी रखनी है वो रखनी है आपको डेढ़ इंच, ठीक है, क्योंकि ये जो आर्म होल की गोलाई होती है ये जनरली हम डेढ़ इंच पर ही देते हैं। ये देखें, अब इस गोलाई को इस प्रकार से लाते हुए इसमें आपको मिला लेना है। और फ्रेंड्स ये जो निशान है इस निशान पे आ जाएगी आपकी सिलाई, और इसके अलावा एक्स्ट्रा मार्जिन आप इस प्रकार से रख लें। ये हर सूट में आपको रखना ही होगा, क्योंकि दोस्तों साइड में चाक भी फोल्ड करना है, फोल्ड करने के लिए हमें मार्जिन चाहिए और सूट में भी हमें यहाँ पर मार्जिन चाहिए। और हर सूट में आपको पता ही है कि हम इतना मार्जिन रखते हैं, लगभग डेढ़ से दो इंच। अब इसके बाद दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर आपको करनी है, देखें हल्का से इधर से डाउन करना है तीरे को, यहाँ से लगभग आधा इंच आपको डाउन करना है। मार्किंग इसमें मैंने कर ली है जो कि बहुत ही आसान है। अब इसी मार्किंग पे इसकी हम करेंगे कटिंग। ये सिर्फ अभी फ्रंट वाला पार्ट है, पीछे वाला पार्ट हम बाद में काटेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग मैंने कर ली है। अब इस फ्रंट वाले पार्ट को फोल्ड कर ले थोड़ा सा, और अब आते हैं इस कपड़े पर। अब इस कपड़े में से दोस्तों उसको थोड़ा नीचे की तरफ सरका लें, क्योंकि अब हमने कटिंग करनी है बैक वाले पार्ट की। ऐसे कैसे इस कपड़े को फोल्ड कर करके रखना है आपको। ये देखिए जैसे इसको मैंने फोल्ड कर रखा है।
और इसके ऊपर आपको बिछा लेना है फ्रंट वाले पार्ट को। तो फ्रेंड्स, ये जो फ्रंट वाला पार्ट था इसको बिल्कुल इसके बराबर रखते हुए आपने इसके ऊपर रख लेना है और आपको बिल्कुल सेम टू सेम कटिंग करनी है। बस जो आपको चेंजेस करने हैं वो कहाँ पर करने हैं ये देखिए। ये जो पीछे वाला पार्ट है आपको इस प्रकार से आधा इंच बड़ा काटना है। आधा इंच इसको बड़ा काटने के पीछे जो कारण होता है फ्रेंड्स वो ये होता है कि बहुत से लोगों के मुझे कमेंट भी आते हैं और बहुत से लोगों की शिकायत ये होती है कि सर गला जो है पीछे की तरफ क्यों भागता है। इसका कारण यही है, अगर आप पीछे वाले पार्ट को फ्रंट वाले पार्ट से आधा इंच बड़ा काटोगे तो गला पीछे की तरफ नहीं जाएगा। रही बात इसकी सिलाई की, बहुत से लोगों के ये भी कमेंट आते हैं कि सर इस प्रकार से जब पीछे का गला बड़ा करते हैं, पीछे वाला पार्ट को बड़ा करते हैं तो उसकी सिलाई कैसे की जाती है। तो इस सब्जेक्ट पे मैंने एक वीडियो बना रखी है जिसका टाइटल है कि तीरे की सिलाई कैसे लगाई जाती है। इस वीडियो का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप हमारे चैनल पर भी चेक कर सकते हो। अब दोस्तों उसकी मैं कर रहा हूँ कटिंग। तो फ्रेंड्स ये देखिए फ्रंट और बैक पार्ट की कटिंग करने के बाद अब आपको लगाना है यहाँ पर एक कट। इस कट का मतलब ये होता है कि आपको सूट को नीचे से इतना फोल्ड करना है। एक कट आपको लगाना है इस जगह पर। इस कट का मतलब ये होता है कि आपको जो फिटिंग की सिलाई है केवल यहीं तक रखनी है और एक कट आपको लगाना है इस जगह पर। इस कट का मतलब ये है कि यहाँ पर आपकी फिटिंग की सिलाई आ जाएगी, यहाँ तक आपका आर्म होल तैयार होगा। अब इसके बाद दोस्तों ये जो साइड का कपड़ा इसको रखते हैं साइड में। अब जो मेन काम है इसका वो ये है कि इसका जो फ्रंट वाला पार्ट है, केवल फ्रंट वाले पार्ट को उठा लें। ये देखें यहाँ पर आपको कटिंग करनी है फ्रंट वाले आर्म होल की। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है, जो फ्रंट वाला आर्म होल होता है इसकी कटिंग आगे और पीछे की एक साथ बराबर होती है, लेकिन जब फ्रंट वाले पार्ट की हम कटिंग करते हैं तो इसको यहाँ से, जैसे यहाँ से डेढ़ इंच लिया है, पीछे वाले को कुछ नहीं करना, सिर्फ आगे वाले पार्ट को उठाना है। यहाँ से जो डेढ़ इंच लिया है, डेढ़ का आधा होता है पौन, तो इसके बिल्कुल सेंटर में पौन इंच पे आपको एक निशान लगाना है यहाँ पर देखें, और इसको इस प्रकार से कट कर लेना है। ये देखें, ये एक फार्मूला होता है अच्छी फिटिंग के लिए। हर सूट में, हर ब्लाउज में हम ये वाली कटिंग करते हैं, सिर्फ फ्रंट वाले पार्ट में ही ये कटिंग आपको करनी है। तो दोस्तों फ्रंट और बैक की जो कटिंग है वो मैंने कर ली है। अब बात करते हैं इसकी बाजू की। बाजू की कटिंग बहुत ही आसान है और उसमें बिल्कुल आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगा कैसे कटिंग आपको करनी है। ये देखिए जो साइड से बचा हुआ कपड़ा है आप देख सकते हो, बहुत लंबा सारा कपड़ा बचा है। अब इस कपड़े में से आपको करनी है बाजू की कटिंग। कैसे करनी है ये देखें। अब आप देखें मेरे पास ये एक पल्ला है, ठीक है। आप चाहें तो दोनों बाजू एक साथ भी काट सकते हो, लेकिन मैं आपको एक एक करके ही बताऊंगा। ये देखिए इस कपड़े को आपने इस प्रकार से पकड़ना है और इसे कर लेना है फोल्ड, इस प्रकार से। इसको मैंने कर लिया है फोल्ड और यहाँ पे नाखून से प्रेस कर दिए। अब आपको क्या करना है, अब फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर एक निशान लगाना है। ये देखें ये निशान है आधा इंच का, ठीक है। इस आधा इंच के निशान का मतलब ये है कि बाजू की जो लंबाई आपको लेनी है आधा इंच यहाँ से निकालते हुए लेनी है, क्योंकि जब बाजू को अटैच करेंगे सूट के साथ तो आधा इंच यहाँ से कम हो जाएगा। तो ये देखिए आधा इंच निकालने के बाद बाजू की लंबाई है सत्रह, ये सत्रह इंच पे निशान लगा दिया बिल्कुल सीधा।
आगे फोल्ड करने के लिए एक इंच, सवा इंच आप ले सकते हो। बाजू की आगे से जो गोलाई है वो है ग्यारह इंच। तो ग्यारह का आधा कितना होता है? साढ़े पाँच साढ़े पाँच पे निशान लगा दिया। अब यहाँ से आपको तीन इंच पे एक निशान लगाना है। ये देखिए, बिल्कुल सीधा। और हर सूट में आपको ये निशान तीन इंच पे लगाना होता है। और इसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको बिल्कुल सीधा आना है ढाई इंच तक, बिल्कुल सीधा ढाई इंच तक आना है। और उसके बाद आपको देनी है गोलाई, और इस गोलाई को नीचे तीन इंच वाले निशान में जाके आपको मिलाना है। और दोस्तों, पहले इसकी मैं यहाँ से कटिंग कर लेता हूँ, अलग कर लेता हूँ, ताकि आपको मैं और ज़्यादा बारीकी से समझा सकूँ कि ये जो निशान है इसको कहाँ तक लेके जाना है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये जो बाजू है, अब इसका जो ये मैंने निशान लगाया है, ये निशान आपको कहाँ तक लेके जाना है कि सूट के आर्म होल के साथ बाजू का आर्म होल बिल्कुल बराबर आए। तो बिल्कुल आसान है, इस कपड़े को मैं यहाँ से भी अलग कर लेता हूँ, ये एक्स्ट्रा कपड़ा मुझे दिख रहा है। अब देखें फ्रेंड्स, इसको रख लें इस प्रकार से, ठीक है। और अब आपने जो सूट का फ्रंट और बैक काटा था, इन दोनों को इस प्रकार से पकड़ लें। ये देखिए, ये जो कट है, इस कट से कट को मिला लें इस प्रकार से, ठीक है। और यहाँ से, यहाँ से भी आपने इस प्रकार से पकड़ना है इसको, दोनों ही पार्ट को यहाँ से आधा इंच इस प्रकार से दबा लें, क्योंकि आधा इंच आपस में सिलाई में जुड़ जाएगा। और अब देखें, इस आर्म होल को आपने यहाँ पर रखना है और ये देखें कहाँ तक आ रहा है। ये जो कट है हमारा, जो फिटिंग का निशान है, यहाँ पर आ रहा है। तो बहुत ही आसानी से दोस्तों इस प्रकार से ये आप देख सकते हो जो मैंने निशान लगाया है, एक स्केल लें और इस स्केल को इस प्रकार से रखें और सीधा मार्क कर लें। तो आप देख सकते हो ये जो निशान है, इस निशान पे आपकी फिटिंग आ जाएगी और इधर से आप एक्स्ट्रा कपड़ा रख सकते हो, जैसे कि मैंने इसमें रखा है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, एक बाजू की मैंने कटिंग कर ली है और जिस प्रकार से सूट के फ्रंट वाले पार्ट की हमने कटिंग की थी आर्म होल की, इसकी भी कटिंग आपको इस प्रकार से करनी है। यहाँ से आधा से पौना इंच इसको एक पार्ट को उठा के कटिंग कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, जिस प्रकार से ये मैंने एक बाजू कट करी है, सेम इसी प्रकार से आपको कपड़े के ऊपर इस बाजू को रख लेना और उसकी कटिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, दूसरी बाजू की भी कटिंग मैंने कर ली है इस बाजू के ऊपर रखकर, जो कि बहुत आसान है। अब दोस्तों, इसका जो लास्ट काम है वो रह गया इसका गला। और गले की जो कटिंग होती है दोस्तों, वैसे जनरली जो होता है गला बुकरम पे ही बनाना चाहिए जब कोई गला बड़ा हो। बड़े गले का मतलब है जब आप कोई पाँच इंच से बड़ा गला बनाते हो तो उसको बुकरम पे ही बनाना चाहिए। बुकरम से गला बनाने से क्या होता है कि बुकरम से जब आप गला बनाते हो कंधे से वो नहीं उतरता, इसलिए जो गला है आपको बुकरम पे ही बनाना चाहिए क्योंकि गला इसका बड़ा है। लेकिन अगर आप बुकरम पे गला नहीं बनाना चाहते तो मैं आपको बता देता हूँ गले की कटिंग कैसे होनी है। पीछे वाला गला मैं आपको काट के दिखाता हूँ। गले की जनरली जो चौड़ाई रखनी है आपको रखनी है पौने तीन इंच, इसको निशान को बिल्कुल सीधा नीचे लेके जाना है। और गले की लंबाई रखनी है सात इंच, क्योंकि गला इसका साढ़े छः है और आधा इंच इसी चला जाएगा ऊपर सिलाई में, तो गला आपका तैयार बनेगा कितना, साढ़े छः इंच। ये देखिए बिल्कुल गोलाई से इसकी आपको कटिंग करनी है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप देख सकते हो सूट की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ समझ आया हो, तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.